दोस्तों, खल मेरी बात मुंबई पुलिस के एक अफसर से हो रही थी, मेरा दोस्त है, उनकी एक लाइन ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया, कह रहा था कि अक्षे, कमाल है न, आप लोग अपने घर से बाहर निकलने से डर रहे हैं, और आरेडी की बात ये है कि हम अपने घर जाने से डर रहे हैं, सारा दिन सड़क पे रहते हैं, इतने लोगों से मिलते हैं, कई बिमारियां अपने घर वालों को ना दे दे, इसलिए हम घर नी जाते, दस-दस दिन, बारा-बारा दे, मैं बहुत देर तक सूचता रहा, हमें अंदाजा भी नहीं है कि हम सेफ रहे इसके लिए कितने लोग अपनी जान को जोके में डाल कर हमारे लिए दिन रात काम करें, हमारी पुलिस फोर्स, नगर निगम के वरकर्स, डॉक्टर्स, नर्सेज, अलग-अलग एंजियो के वॉलिंटियर्स, हमारे सरकार के लोग, राशन वाले, सबजी वाले, दूद वाल बिल्डिंग का जो वाच्मेन हैं, वो भी, और भी ऐसे कई जुरूरी काम करने वाले बहुत से लोग हैं, एक, मैं समझता है, पूरी आर्वी है, जो चौवीस घंटे काम कर रही है, ताकि हम और हमारे परिवार सुरक्षित रहे हैं, और हम लोग क्या कर रहे हैं, गर बैठ ताकि तो बनता है, दिल से थांक यू बनता है, मेरे अगले ट्वीट में इसके बाद जो ट्वीट डालूँगा, मैं सबको अपने और अपने परिवार वालों की तरफ से दिल से थांक यू करूँगा, अगर आप चाहें, तो मेरा अगला ट्वीट आप कॉपीपेस्ट कर स Hashtag, दिल से थांक्यू के साथ. Guys, let's show our gratitude because that is the least we can do. अपना ध्यान रोकिए.